Hello everyone, welcome to iTube classes. दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि फाइनली इंडिया ने काफी क्रिटिसिज्म, काफी कंफ्यूजन और काफी कंसल्टेशन के बाद वीट के एक्सपोर्ट के ऊपर पूरी तरह से बैन लगा दिया है। देखिए, एक्चुअली ये इंडिया ने एक यू टर्न लिया है। इससे पहले हम लोग पूरी दुनिया को वीट एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे थे और इंडिया एक्चुअली यहां पे एक अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा था, क्योंकि यूक्रेन और रशिया के क्राइसिस के बाद, उसके युद्ध के बाद क्या हुआ, देखिए दुनिया में 25 से 30% जो वीट प्रोड्यूस होता है, एक्सपोर्ट होता है, वो होता है रशिया से और यूक्रेन से। तो जब उनके बीच में युद्ध हुआ, पूरी दुनिया में जो है यहाँ पे फूड सप्लाई और सप्लाई चेन के अंदर जब दिक्कतें आई, तो पूरी दुनिया जो है वो इंडिया की तरफ एक उम्मीद लगाए देख रही थी। और उसी बीच में जो है मोदी जी ने, अ, यूएसए के प्रेसिडेंट और यूरोपियन लीडर के साथ बातचीत करके यह भी कहा था कि इंडिया जो है वीट एक्सपोर्ट करने के लिए पूरी तरह से तैयार है और इस मुश्किल की घड़ी में इंडिया जो है हेल्प करने वाला है। और एक्चुअली इंडिया कई सारी कंट्रीज के अंदर एक्सपोर्ट करने के लिए डील कर भी रहा था। देखिए, इजिप्ट, जॉर्डन और कुछ मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं, टर्की है, ये अपना बहुत सारा वीट जो है वो यूक्रेन से और रशिया से एक्सपोर्ट करती हैं। तो डेफिनेटली इंडिया यहां पे एक्सपोर्ट करने के लिए पूरी तरह से तैयार था। तो दोस्तों, इसका कारण क्या है कि अचानक से सरकार ने यू टर्न ले लिया है, तो इसके कारण जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। देखिए, यहां पे जो सबसे प्रोमिनेंट और पहला कारण हमें नजर आता है वो होता है हमारा हीट वेव। देखिए, अप्रैल और मई के महीने में नॉर्थ वेस्ट इंडिया में और सेंट्रल इंडिया में बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हीट वेव चली है। एक्चुअली पिछले 122 सालों का पूरा रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और आपको ये बताता चलूं कि जो हीट वेव्स होती है, बहुत हाई टेम्परेचर होता है, खासकर जो गेहूं की कटाई का सीजन होता है अप्रैल और मई का महीना, उस समय में वीट एक बहुत ज्यादा टेम्परेचर अगर वहां पे हो जाता है तो उसकी प्रोडक्शन काफी कम हो जाती है। और जितना प्रोडक्शन सरकार पहले उम्मीद कर रही थी उतना प्रोडक्शन यहां पे नहीं हो पाया और सरकार ने अपने टारगेट्स को दोबारा यहां से रिवाइज किया। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे इंडिया में खुद प्रोडक्शन काफी ज्यादा कम हो गया था और सरकार गलती नहीं करना चाहती थी। एक्चुअली 2004-2005 में मोहन मोहन सिंह की सरकार ने कुछ ऐसा ही किया था। उससे पहले बम्पर प्रोडक्शन हो रही थी तो अचानक से हम लोगों ने बहुत ज्यादा वीट के एक्सपोर्ट को बढ़ा दिया था और फिर अगले साल हमारे यहाँ पे ड्रोट हो गया, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पे लोकली काफी ज्यादा वीट की कमी हो गई थी और एकदम प्राइसेस आसमान छूने लगे थे। तो जो गलती उस समय मनमोहन सरकार ने की थी, तो ये सरकार चाहती है कि वो गलती ये ना करे। दोस्तों, सेकंड जो रीजन है यहां पे वो है प्रोक्योरमेंट। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट्स काफी ज्यादा वीट प्रोक्योर भी करती हैं उसको स्टोरेज में रखने के लिए, क्योंकि सरकार बहुत सारी स्कीम चलाती है जिसके लिए उसको वीट की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे हमारे यहाँ पे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है, हमारा फूड सिक्योरिटी एक्ट है जिसमें हम लोग पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के तहत वीट को सप्लाई करते हैं। फूड स्टॉक हमारे, हमें इमरजेंसी के लिए भी चाहिए होता है, मिड डे मील स्कीम्स होती हैं और भी बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिसके लिए सरकार को वीट की रिक्वायरमेंट होती है, तो प्रोक्योर हमें करना पड़ता है। इस साल सरकार ने काफी कम प्रोक्योरमेंट की है। एक्चुअली इस साल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 15 सालों की सबसे कम प्रोक्योरमेंट की है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी डोमेस्टिक मार्केट में स्टोर करने के लिए हमारे पास वीट नहीं है। तो सरकार ये इंश्योर करना चाहती है कि पहले हम लोग खुद वीट की सप्लाई को कंप्लीट कर लें, अच्छे से स्टोरेज कर लें, ताकि फ्यूचर में इमरजेंसी आए तो हमें दिक्कत ना आए, उसके बाद हम लोग वीट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। देखिए आपके मैं बात बताता चलूं कि ये जो वीट को बैन करने का नोटिफिकेशन आया है ये अब आया है, लेकिन इससे पहले जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं उन कॉन्ट्रैक्ट को हम लोग पूरी तरह से फुलफिल यहाँ पे करेंगे, यानी कि उनको कैंसिल हम लोगों ने नहीं किया है। तो ये जो एक्सपोर्ट किया है वो थोड़ा सा हम लोगों ने उसको एक्सपोर्ट के लिए रिस्ट्रिक्ट किया है, अपने आप को 100% ब्लॉक नहीं किया है। देखिए यहाँ पे इस आर्टिकल से आप पढ़ सकते हो कि जो food and agriculture organisation of the United Nations हैं और भी बहुत सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो भी कह रही हैं कि रशिया यूक्रेन की वजह से पूरी दुनिया भर में जो फूड क्राइसिस आया है इसके लिए इंडिया उनकी हेल्प कर सकता है। तो अगर पूरी दुनिया में मान को चलो कल को यहाँ पे भूखमरी हो जाती है, कल को यहाँ पे फैमिन वाली सिचुएशन आ जाती है, तो क्या इंडिया उस मामले में भी चुप रहेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। सरकार ने साफ कह दिया है कि अगर इस तरह की ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आता है तो डेफिनेटली हम लोग वीट को एक्सपोर्ट करेंगे, लेकिन फिलहाल कमर्शियल पर्पज के लिए हम लोग वीट को यहाँ पे एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो ये है दोस्तों पूरे का पूरा आर्टिकल, और शायद आपको कुछ चीजें यहाँ पे समझ में आई होंगी। देखिए किस तरह से जो इंटरनेशनल इवेंट होते हैं वो हमारे डोमेस्टिक इवेंट को भी डेफिनेटली इंपैक्ट करते हैं, और इस समय वैसे भी हमारा जो इन्फ्लेशन है बहुत ज्यादा ऑल टाइम हाई जा रहा है। पिछले 7-8 सालों में इतना ज्यादा इन्फ्लेशन कभी हुआ नहीं। आरबीआई और सरकार ने भी काफी ज्यादा स्टेप लिए हैं इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। स्पेशली जब हम लोग फूड इन्फ्लेशन की बात करते हैं वो तो एकदम बहुत ज्यादा हाई है, और इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन होता है, अ, फ्यूल, यानी कि जो क्रूड ऑयल है उसकी सप्लाई जो है वो डिस्टर्ब हो गई है, और इंटरनेशनली क्रूड मार्केट के जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस हैं वो भी बहुत ज्यादा हाई हो गए हैं। तो दोस्तों इस आज के आर्टिकल में इतना ही। अगर आपको ये आर्टिकल ठीक-ठाक लगा हो तो प्लीज हमारे चैनल को आप जरूर लोग लाइक जरूर करें। फ्यूचर में अगर आप इस तरह की वीडियो का अपडेट चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन बटन यानी कि उस बेल आइकन के ऊपर जरूर क्लिक करें ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you very much, all the best, जय हिंद।